वंदे मातरम। एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel all India job news zero point two के यूट्यूब परिवार के ऊपर। तो आज हम बात करने वाले हैं आपके टॉप जीके के 250 क्वेश्चन। टॉप जीके के 250 क्वेश्चन में आप आज आपको इस क्लास में कराने वाला हूँ, तो क्लास में लास्ट तक बने रहिए और वीडियो को शेयर जरूर कर दे। तो चलो शुरुआत करते हैं 250 क्वेश्चनों की सीरीज की। उससे पहले बता दूँ आपको, यदि चैनल पर पहली बार और आप सैनिक बल की तैयारी कर रहे हो तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और शेयर जरूर कर सकते हो और वीडियो को लाइक जरूर करना। जिस बच्चे ने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर ले, क्योंकि वहाँ पर मैं आपकी ये सारी पीडीएफ जैसे सात सौ स्वतंत्र क्वेश्चन पूरे होते हैं मैं आपको वहाँ पर डालने वाला हूँ। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करेंगे और साथ में टेलीग्राम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। चलो शुरुआत करते हैं वीडियो की।
जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आप ही के परिवार all India job news zero point two के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप पहले से ही इस चैनल पर जीके की क्लास चल रही थी और आज भी नई क्लास मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ। यह class B S F tradesman forty one F A D, C R P F tradesman, S S B tradesman और C I S F head constable और S S C G D के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें महत्वपूर्ण प्रश्नों का समावेश है। तो <clears throat> उठाइए पेन और रजिस्टर और स्टार्ट करते हैं अपनी नई क्लास। भारतीय विशेष और सामान्य ज्ञान। तो इसमें भारत के भारत का एक महत्वपूर्ण जीके है जो आपके लिए बहुत ही शानदार होगा। क्लास बहुत शानदार है तो क्लास को मिस ना करें और पूरी ज़रूर देखें। भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ से हुई थी? भगवान बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति है वो बोध गया से हुई थी। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? आर्य समाज की स्थापना आपके स्वामी दयानंद ने की थी। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? जो पंजाबी भाषा की आपकी लिपि है वो गुरुमुखी है। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा है वो कन्याकुमारी है और आपका उत्तरी जो किनारा होगा वो लद्दाख होगा। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो भारत में सबसे पहले सूर्य है वो आपका अरुणाचल प्रदेश के अंदर निकलता है। अरुणाचल प्रदेश के अंदर लगभग छः बजे सूर्य उदय होता है। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो इंसुलिन का प्रयोग है वो आपका मधुमेह यानी शुगर के उपचार के रूप में किया जाता है।
बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो बिहू आपका असम का प्रसिद्ध त्यौहार है। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? विटामिन सी है वो आपका प्रचुर मात्रा में मिलता है आंवले के अंदर। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? भारत का प्रथम गवर्नर जनरल है वो आपका विलियम बेंटिक था। कागज का विकास आविष्कार किस देश में हुआ था? तो कागज का आविष्कार है जो सर्वप्रथम आपकी चीन के अंदर किया गया था। गौतम बुद्ध का बचपन के क्या नाम था? गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। भारत में सशस्त्र बलों की सर्वोच्च सेनापति कौन है? कौन होता है जो आपकी आर्मी, नेवी, एयरफोर्स है, इनका सेनापति कौन होता है? तो वो आपका राष्ट्रपति होता है। रतौंधी किस बीमारी की कमी से होता है? रतौंधी विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। आपको बताना है कि बेरी बेरी रोग है वो किस विटामिन की कमी से होता है। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो पोंगल आपका तमिलनाडु का त्यौहार है। ये चावल की पहली फसल कटने के उपरांत मनाया जाता है। गिद्ध और भगड़ा किस राज्य के लोक भांगड़ा है वो आपका किस राज्य का लोक नृत्य है? तो वो आपका पंजाब का होगा। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? जॉन्स लोगी बेयर्ड ने टेलीविज़न का टेलीविज़न का आविष्कार किया था। भारत की पहली महिला शासक शासिका कौन थी? तो रजिया सुल्तान थी आपकी पहली महिला शासक। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? मछली गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस के अमृतसर के अंदर हुआ था, जिसमें लगभग हजारों की संख्या में लोग मारे गए थे। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो उसका नाम होगा आपका फॉरवर्ड ब्लॉक। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? पंजाब केसरी लाला लाजपत राय को कहा जाता है।
सांडर्स की हत्या किसने की थी? सांडर्स की हत्या आपके भगत सिंह ने की थी। उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो वो मंगल पांडे है जिन्होंने अपना बलिदान सबसे पहले दिया। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन बनी थी? भारत की पहली महिला राज्यपाल है वो सरोजिनी नायडू बनी थी। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन सी थी? तो वो होगी आपकी संतोष यादव। और इन्होंने ही पहली बार माउंट एवरेस्ट की माउंट माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी ये, और दूसरी बार भी यही चढ़ी थी। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई बतानी है आपको कमेंट बॉक्स के अंदर। ब्रह्मा समाज की स्थापना किस किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने ब्रह्मा समाज की स्थापना की थी। आपको यह भी बताना है कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो भारत की ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी केटू गार्डन है। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम मूल शंकर था। वेदों की ओर लो, लो, लोटो, ये नारा किसने दिया था? स्वामी ये आपका दयानंद सरस्वती ने दिया था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। वास्को डी गामा भारत कब आया था? वास्को डी गामा उन्नीस सौ चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी के अंदर भारत आया था। यह पुर्तगाल का रहने वाला था। वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो ये देख सकते हैं आप, पुर्तगाल के अंदर रहने वाला था। हवा महल कहाँ स्थित है? हवा महल आपका जयपुर के अंदर स्थित है स्थित है। सिख धर्म के संस्थापक किसे, किस सिख गुरु को माना जाता है? तो गुरु नानक है वो सिख सिख धर्म के संस्थापक है। सिखों का प्रमुख त्योहार कौन सा है? सिखों का प्रमुख त्योहार वैसाखी है। लौह पुरुष किसे माना जाता है? किस महापुरुष को कहा जाता है? लोहा पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? जैसा कि आप जानते हैं सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता है। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम था? तो दिल्ली स्थित जो लाल बहादुर शास्त्री के है उसका नाम है आपका विजय घाट है। महाभारत के रचयिता कौन थे? महर्षि वेदव्यास। और वाल्मीकि द्वारा आपकी रामायण की रचना की गई है। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी? अर्थशास्त्र नामक पुस्तक आपकी कौटिल्य ने लिखी थी।
जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? जय जवान जय किसान का नारा श्री लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था, जो स्वतंत्र भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे। संविधान सभा के स्थायी स्थायी अध्यक्ष कौन था? तो ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे आपके। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। विश्व विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो वो आठ मई को मनाया जाता है। भारत और पाकिस्तान के मध्य जो सीमा रेखा है उसका नाम रेड क्लिफ रेखा है और जो भारत और चीन के मध्य है उसका नाम मेक मोहन रेखा है। सूर्य देखा देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? तो वो आपका जापान है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है वो आपका आठ मार्च को मनाया जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है वो गोवा होगा और जो आपका सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान है। राजस्थान का क्षेत्रफल आपका तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है और जनसंख्या की दृष्टि से आपका जो सबसे बड़ा राज्य है वो यूपी होगा। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो वो केरल का प्रसिद्ध त्यौहार होगा। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? तो ये आपकी उन्नीस सौ ग्यारह के अंदर पहली बार दिल्ली भारत की राजधानी बनी थी और इससे पहले, दिल्ली से पहले भारत की राजधानी वो कोलकाता थी। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे चमकीला ग्रह है वो शुक्र है। आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है कि सब पर सूर्य के सबसे निकट कौन सा ग्रह है। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय पशु है वो आपका बाघ है। आपको यह भी बताना है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है। ये तो आ गया भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। तो भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ को कब घोषित, कौन सी सन में बनाया गया था? भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? वो आपका होगा गंगा के अंदर है वो डॉल्फिन होगा। डॉल्फिन एक मछली है जो सिर्फ साफ पानी के अंदर ही पाई जाती है, गंदे पानी के अंदर ये जीवित नहीं रह सकती। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय फल होगा आपका आम। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? भारत का आपका राष्ट्रीय फूल कमल का फूल होगा। भारत का राष्ट्रीय पेड़ है बरगद।
भारत का राष्ट्रीय खेल है वो आपका हॉकी होगा। भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात कितना होता है? तो यह आपका तीन अनुपात दो होता है, तीन फुट लंबा होता है और दो फुट चौड़ाई होती है इसकी। भारत का राष्ट्रीय गान किसने लिखा था? भारत का राष्ट्रीय ज्ञान आपका रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रचित है ये। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? वंदे मातरम। आपको ये बताना है कि सबसे पहले राष्ट्रगान कब गाया गया था? भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? भारत का राष्ट्रीय गीत है वो बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित है। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा? तो ये आपका नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा बापू की उपाधि गई थी, दी गई थी। हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? शक संवत है। दो हज़ार बाईस के अंदर कौन सा शक संवत चल रहा है? तो मैं आपको बता दूँ कि आपको जो भी सन आपको दी गई है उस सत्तावन नंबर सत्तावन प्लस करना है। अभी वर्तमान के अंदर दो बाईस सौ उन्यासी शक संवत चल रही है। राष्ट्रीय गान गाने की अवधि कितनी है? तो राष्ट्रीय गान गाने की अवधि है वो आपकी बावन सेकंड है। रेडियो रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? हेनरी बेकरेल ने की थी। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? हृदय से है आपका। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो इसे पीयूष ग्रंथि कहा जाता है। पीयूष ग्रंथि है वो मानव शरीर की मास्टर ग्रंथि के नाम से जानी जाती है। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी को का क्या नाम है? आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। और ये कहाँ पाई जाती है? कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा होगा? हीरा होगा। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो रॉन्टजन ने सबसे पहले एक्सरे का आविष्कार किया था। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? मानव है वो सिर्फ तांबे को ही जानता था, तांबे का ही प्रयोग सबसे पहले किया गया था। अंतरिक्ष या, यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई देता है? तो अंतरिक्ष यात्री को जो बाह्य आकाश है वो काले रंग का दिखाई देता है। दूरबीन का आविष्कार आपका किसने किया था? तो दूरबीन का आविष्कार किया था गैलीलियो ने किया था।
दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का क्या नाम है? राजघाट है। भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो आप ये बता दें कि सबसे पहले रेल है वो भारत के अंदर बम्बई से थाने के बीच में चली थी, ढाई किलोमीटर थी ये, दो किलोमीटर चली थी। भारत में सबसे पहली बार मेट्रो सेवा किस नगर में प्रारंभ की गई थी? कोलकाता के अंदर प्रारंभ की गई थी। ये 2005 के अंदर प्रारंभ की गई थी। भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? उन्नीस सौ तिरपन के अंदर हुआ था और सबसे पहले मुंबई व थाने के बीच में चली थी। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन था? तो ये आपका स्क्वाड्रन था, इसके लीडर थे राकेश शर्मा। उन्नीस सौ अड़तालीस चौरासी के अंदर सबसे पहले गए थे। भारत में प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो श्रीमती सुचेता कृपलानी पहली मुख्यमंत्री थी। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री आपके पंडित भगवत दयाल शर्मा थे। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? चौबीस अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो ये आपका न्यूयॉर्क के अंदर है। इसमें पाँच अस्थायी सदस्य हैं और दस अस्थायी सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? त्रिंगवेली महासचिव थे ये पहले। इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने देश सदस्य हैं? तो एक सौ तिरानवे देश है वो आपके इसमें सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद में कितने देश सदस्य हैं? तो ये आपके पंद्रह सदस्य हैं। और संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद में कितने देश स्थायी सदस्य हैं? तो ये आपके पाँच होंगे। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आपका हॉलैंड के अंदर द हेग नामक जगह पर है। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन थे? बान की मून। बान की मून आपके संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव हैं।
संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय कौन थे? जिन्होंने पहली बार हिंदी में भाषण दिया था वो आपके अटल बिहारी वाजपेयी थे। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? तो ये सिर्फ दो वर्ष के लिए चुने जाते हैं। भारत ये दो, अभी भारत भी इन, इनके अंदर है। संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवा सदस्य कौन सा देश बना है? तो वो आपका दक्षिणी सूडान होगा, जो हाल ही में बना है। किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता? विटामिन के की कमी से आपका खून का रुकाव है वो बंद नहीं होता है। विटामिन की के की कमी से खून है उसके थक्के बनने शुरू हो जाते हैं। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हिंदी दिवस आपका 16 दिसंबर को मनाया जाता है। और आपको बताना है ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ओजोन दिवस है आपका 16 सितंबर को मनाया जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है? तो अनुच्छेद वो आपका तीन सौ तैंतालीस है, जिसके आधार पर हिंदी को राष्ट्रीय भाषा घोषित किया गया है। ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाला एकमात्र खिलाड़ी कौन सा है? वो आपके अभिनव बिंद्रा होंगे, जिन्होंने ओलंपिक खेलों में एकल स्वर्ण पदक जीते हैं। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? तो वो आपका चार वर्ष बाद में होगा। हर चार वर्ष में ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाता है। सन 2016 में ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? सन 2016 में आपके ओलंपिक खेल वो रियो डी जेनेरो में हुए थे। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? वो आपका 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। हरियाणा में कौन सी नस्ल की भैंस प्रसिद्ध है? तो मुर्राह नस्ल की भैंस तो वो हरियाणा के अंदर प्रसिद्ध है। प्रसिद्ध शीतला माता मंदिर कहाँ स्थित है? गुड़गांव के अंदर, जो आपका हरियाणा के अंदर है। विशाल हरियाणा पार्टी किसने बनाई थी? राव वीरेंद्र सिंह ने। हरियाणा का क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर है? तो हरियाणा का क्षेत्रफल आपका होगा चौवालीस हजार दो सौ बारह किलोमीटर है। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? पंडित भगवत भगवत दास लाल दयाल शर्मा। किस देश को स्थलीय सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? तो वो आपकी चीन है। चीन बहुत ही बड़ा है।
विश्व में जो सबसे बड़े देश हैं उनमें सातवें नंबर पर अपना भारत आता है। बैरोमीटर की, बैरोमीटर के पठन की तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? तो वो तूफान का सूचक है। तूफान का पता वो बैरोमीटर द्वारा लगाया जा सकता है। पर बैरोमीटर में तेजी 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 से गिरावट होने पर आपके तूफान आने के संकेत होते हैं। भारतीय मरुस्थल का क्या नाम है? तो भारतीय मरुस्थल का नाम है वो थार है। तो ये राजस्थान के अंदर है। राजस्थान, हरियाणा और आपका पंजाब है, इन तीन राज्यों के अंदर फैला हुआ है। गुजरात के अंदर भी है ये थोड़ा। काजीरंगा राष्ट्र राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो आपका असम के अंदर होगा। पृथ्वी अपनी दूरी पर किस दिशा में घूमती है? तो पृथ्वी अपनी दूरी पर है वो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? तो वो आपका शिप्रा नदी है, उसके किनारे उज्जैन बसा हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? वो आपकी चांदी है जो बिजली की सबसे अधिक सुचालक है। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? गोबर गैस के अंदर सबसे मुख्य रूप से है वो मीथेन पाई जाती है, जिसके अंदर ही, जिसके कारण ही गोबर गैस बनती है। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूँगा, ऐसा किसने कहा था? ये लोकमान्य तिलक ने कहा था। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? तो हर छः वर्ष के अंदर राज्यसभा के सदस्यों की चुनाव होता है। हिंदी भाषा में लिपि कौन सी है? तो हिंदी भाषा की आपकी लिपि है वो देवनागरी है। हमारी आकाश गंगा का क्या नाम है? दुग्ध मेखला या मिल्कवे हमारी आकाश गंगा का नाम है। हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा था? वो आपका उदंत मार मार्तंड था। तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई है? ये आपकी अवधी भाषा होगी। हरियाणा के राजकवि कौन कहलाते हैं? तो ये आपके उदयभान हंस है, वो कहलाते हैं। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहाँ की गई थी? वो आपके एथेंस यूनान में अठारह सौ छियानवे ईस्वी में की गई थी। भारत ने किस खेल को ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? वो आपकी हॉकी होगा। तो भारत का ये राष्ट्रीय खेल भी है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। भारत के आखिरी बार स्वर्ण हॉकी में स्वर्ण पदक कहाँ और कब जीता था? ये उन्नीस सौ अस्सी के अंदर मेक्सिको ने, मेक्सिको के अंदर जीता था, इसके बाद में नहीं हुआ है अभी एक बार। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्ष के बाद होता है? तो पहले बता भी दिया है, ये चार वर्षों के बाद होता है आपका ओलंपिक खेलों। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये आपका लुसान स्विट्जरलैंड के अंदर है। 123 नंबर क्वेश्चन है आपका, सन 2012 में ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? तो वही आपके लंदन के अंदर हुए थे। ओलंपिक खेल, ओलंपिक ध्वज में कितने गोल हैं, गोले हैं? तो ये आपके पाँच होंगे। एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन सा होता है, कौन सा है? तो वो आपके माइकल फेल्प्स है, वो आपके एकमात्र खिलाड़ी हैं जिन्होंने सर्वाधिक पदक जीते हैं। सन 2020 में ओलंपिक खेल कहाँ हुए होंगे? वो आपके टोक्यो जापान के अंदर हुए थे। सन 2012 में ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? तो वो आपका बैडमिंटन से होगा। भारत में ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग ले लिया था? वो आपका उन्नीस सौ ईस्वी के अंदर सबसे पहले भारत ने ओलंपिक खेलों के अंदर भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन थी? वो आपका होगा कर्णम मल्लेश्वरी। वेदों की ओर लौटो ये नारा किसने दिया था? ये आपका महर्षि दयानंद ने दिया था। प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने की थी? वो आपके श्यामल लाल गुप्त पार्षद ने की थी। पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होता है? वो कैल्शियम की कमी के कारण मिल्क फीवर की कमी होती है, जिसके अंदर पशुओं की मौत भी हो जाती है। मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त में फिल्टर किया जाता है? तो ये गुर्दे द्वारा किया जाता है। किस एकमात्र भारतीय ने अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? वो आपका प्रोफेसर अमर्त्य सेन होंगे। भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र के वादन में विख्यात रहे हैं? तो वह शहनाई है।
भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? श्री राजगोपालाचारी भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। भिलाई इस्पात इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया? तो ये आपके रूस के सहयोग से किया गया है। उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? तो वो आपका हिमाद्री होगा। विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? जापान की जुनको तबाई। और भारत की आपको सबसे पहले पता ही है कौन चढ़ी थी। पीलिया किस अंग का रोग है? तो ये यकृत और लीवर का रोग है। द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है। यह कथन किस नियम से संबंधित है? पास्कल का नियम है, वो इससे संबंधित है। क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? तो वो है आपका magnesium. EPG gas, LPG gas है, क्या होता है? तो ये लिक्विड होता है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस। एलपीजी का पूरा नाम है लिक्विड पेट्रोलियम गैस। आपको बताना है कि सीएलपी सीएनजी का पूरा नाम क्या है? संपीड़ित प्राकृतिक गैस, मैं ये बता देता हूँ आपको। किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था? वो हा, वो था आपका जेम्स प्रिसेस प्रिसेप्स। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? वो आपका होगा उपगुप्त। कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? तो आपका अकबर है, वो अशिक्षित था और सबसे ज़्यादा विकास भी इसी के काल में हुआ था। आपको बताना है कि अकबर का जन्म कब हुआ था? अकबर का जन्म 1541 के अंदर हुआ था। अमृतसर शहर की स्थापना किसने की? तो अमृतसर शहर की स्थापना आपके गुरु रामदास ने की थी। गदर पार्टी पार्टी के संस्थापक कौन थे? लाला हरदयाल गदर पार्टी के संस्थापक थे। सिख साहित्य में लंगर प्रथा किसने शुरू की थी? वो आपके गुरु अंगद देव ने की थी। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? सबसे प्राचीन वेद आपका ऋग्वेद है। आपको बताना कि वेद कितने होते हैं, उनके नाम भी कमेंट बॉक्स के अंदर लिखने हैं।
किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की है? तो वो होगा आपका मोहम्मद बिन तुगलक। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो आपकी उन्नीस सौ इक्यावन से में प्रारंभ की गई थी। अभी वर्तमान में कौन सी योजनाएँ चल रही, पंचवर्षीय योजना चल रही है, ये आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। चीनी यात्री हेन स्वांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो वह आपका नालंदा होगा। और भारत में सबसे पहले चीनी यात्री यही आया था। कौन सा रक्त समूह सर्वदाता कहलाता है? तो आपका ओ है, वो सर्वदाता कहलाता है। ओ वाला किसी को भी रक्त दे सकते हैं। मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियाँ होती है? मनुष्य के शरीर में 206 हड्डियाँ होती है। और जब शिशु का जन्म होता है तो उसके, उस समय उसके अंदर 300 हड्डियाँ होती है। सूर्य के प्रकाश में कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो वो विटामिन डी होता है। मादा एनिप्लीज मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? तो मलेरिया होता है। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने आपके का टेलीफोन का आविष्कार किया था। प्रकाश की गति कितनी मापी गई है? तो वो आपकी तीन लाख किमी सेकंड मापी गई है, पर सेकंड मापी गई है। पृथ्वी का सूर्य, पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, ये सबसे पहले किसने बताया था? तो ये आपके सबसे पहले कोपरनिकस ने बताया था। प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? तो खगोलीय दूरी से आपका प्रकाश वर्ष का संबंध है। स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? वो आपको सबको पता है, पंजाब के अंदर अमृतसर के अंदर स्थित है। चार मीनार कहाँ स्थित है? वो आपकी हैदराबाद के में स्थित। और जो आपकी कुतुब मीनार है वो दिल्ली के अंदर है। गेटवे ऑफ इंडिया तो ये आपका मुंबई के अंदर है। और इंडिया गेट, आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है, गेटवे ऑफ इंडिया और इंडिया गेट ये अलग-अलग हैं। जो आपका गेटवे ऑफ इंडिया है वो मुंबई के अंदर है और इंडिया गेट है वो आपका नई दिल्ली के अंदर है। ताजमहल कहाँ स्थित है? ताजमहल आगरा के अंदर स्थित है। ये किसने बनाया था, किसकी याद में बनवाया था, ये भी बताना है। कौन सी सन में बना था ये भी बताना है। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? वो आपके सिंगापुर के अंदर की गई थी। शिक्षक दिवस को मनाया जाता है तो शिक्षक दिवस है वो पाँच दिसंबर को मनाया जाता है। खेल दिवस कब मनाया जाता है? वो आपका उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। तो ये जो भी दिवस हैं ये आपको ज़रूर याद रखने हैं, इन्हें लिख लेना, नोट कर लेना। एग्ज़ाम के अंदर यही पूछे जाएंगे, ज़्यादातर क्वेश्चन यही आते हैं, इनसे बाहर एक क्वेश्चन भी नहीं जाएगा।
किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो मेजर ध्यानचंद। मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर भी कहा जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। और ये बताना आपको इक्कीस जून को कौन कौन सा दिवस मनाया जाता है? करो या मरो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। जय हिंद का नारा किसने दिया था? जय हिंद का नारा आपके सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। इन्हें नेताजी के नाम से भी जाना जाता है। दिल्ली चलो या दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? नेताजी सुभाष चंद्र ने दिया था। वेदों की ओर लौटो या आपके दयानंद सरस्वती ने दिया था। इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। आराम हराम है का नारा किसने दिया था? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि आराम ही आराम है, तो आराम मत करो, सिर्फ काम करो। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। मारो फिरंगी को, यह नारा किसने दिया था? मंगल पांडे के ने दिया। सरफरोशी फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर बाजवे एक कातिल में है। कितना कातिल में है? तो ये नारा आपका राम प्रसाद बिस्मिल्लाह ने दिया था। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक ने का रहा है? तो वो आगा राजा राम मोहन राय का। आपको ये बताना है कि भारत में सबसे सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है और भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो ये आपको मैं बता दूँ कि भारत में सबसे ज़्यादा है वो आपकी वर्षा है वो चेरापूंजी के अंदर होती है और सबसे कम वर्षा वो आपकी जैसलमेर के अंदर होती है। महात्मा गांधी का जन्म दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो वो आपको दो अक्टूबर को पता है आपको। और इसे महात्मा गांधी का पूरा नाम था वो मोहनदास करमचंद गांधी था। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? वो रविंद्रनाथ टैगोर ने सर्वप्रथम गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी थी।
My experiment with true with truth पुस्तक का लेखक कौन था? तो वो आपके महात्मा गांधी थे। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा कौन सा होता है? तो वो आपका भारत रत्न होता है। फ़िल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कौन सा है? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, वो आपका सर्वोच्च पुरस्कार है जो उत्कृष्ट फ़िल्म के लिए दिया जाता है। भारत का सर्वोच्च वीरता पदक का नाम बताइए। परमवीर चक्र जो शहादत पर मिलता है। भारत के शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास को भारत का शेक्सपियर किया जाता है। कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है? कंप्यूटर के पिता वो चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो वो आपको यूरी गागरिन रूस के थे। ये अंतरिक्ष में जाने वाले पहले अंतरिक्ष यात्री थे। आपको बताना है कि भारत के प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन थे, उनका नाम लिखना है। चंद्रमा का कदम, चंद्रमा पर कदम रखने वाली प्रथम व्यक्ति कौन था? वो होगा नील आर्मस्ट्रांग। अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? वो आपका राकेश शर्मा है। आपको दूसरा बताना है। प्रथम भारतीय उपग्रह का क्या नाम है और इसे कब छोड़ा गया था? आर्यभट्ट सन उन्नीस सौ सत्तावन में इसे छोड़ा गया था। आपके भारत का प्रथम उपग्रह वो आर्यभट्ट है और इसे उन्नीस सौ पचहत्तर में छोड़ा गया था, सॉरी। संयुक्त राष्ट्र संघ में वर्तमान महासचिव कौन थे? बान की मून। बान की मून ये आपके संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव थे। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को मनाया जाता है। घेंघा रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो वो आपको पता है आयोडीन की कमी के कारण होता है। जो आपका बेरी बेरी रोग है विटामिन बी टू के कमी के कारण होता है। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? तो वो अग्नाशय ग्रंथि है जो आपकी इंसुलिन प्रभावित करती है और इसे इंसुल इंसुलिन ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। डुरंड कप का संबंध किस खेल से है? तो वो आपका फुटबॉल होगा। और डुरंड लाइन किन दो देशों के बीच में है? तो ये भारत और अफ़गानिस्तान के मध्य जो सीमा रेखा है उसका नाम भी डुरंड लाइन ही है। भारत में, भारत का सबसे बड़ा बाँध कौन सा है? वो आपका हीराकुंड बाँध है। और जब भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है? उसका नाम आपको कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। वो आपका कश्मीर राज्य के अंदर है, मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं का मान्यता दी गई है? वो बाईस भाषाएँ हैं। भारत का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ है? उसका क्या नाम है? ये बताना है। मोदी जी के नाम पर है ये, आपको बता दूँ। चीन की मुद्रा कौन सी है? चीन की मुद्रा है युआन है। भारत की मुद्रा कौन सी है? तो भारत की मुद्रा है वो आपकी रुपया है। नेपाल की मुद्रा कौन सी है ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स के अंदर। हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो वो आपका एनीमिया होगा। भारत कोकिला कौन कहलाती है? वो आपकी सरोजिनी नायडू है। भारत की कोकिला के नाम से जाना जाता है इन्हें। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवाई, बनवानी शुरू की थी? तो वह कुतुबुद्दीन ऐबक ने आपकी बनवानी शुरू की थी। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? मदन मोहन मालवीय, जो आपके बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक थे। अर्थशास्त्र के लेख लेखक कौन थे? अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य के कौटिल्य थे। विवेकानंद स्मारक कहाँ स्थित है? वो आपकी कन्याकुमारी के अंदर है। दक्षेश का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वो काठमांडू नेपाल है। दक्षेश का अर्थ है वो आपके बताना है कि दक्षेश का अर्थ क्या आता है। दक्षेश में कितने देश हैं? तो दक्षेश के अंदर चार आठ देश हैं, जिनमें भारत, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, मालदीव, भूटान, ये देश हैं सभी। भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? तो भारत की तटरेखा की लंबाई है आपको सात हज़ार पाँच सौ सोलह। भारत की कुल लंब भारत कितने क्षेत्रफल में फैला हुआ? तो भारत का क्षेत्रफल आपको बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर के अंदर भारत फैला हुआ है। विश्व में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? तो अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन है वो भारत के अंदर होता है। ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? तो वो आपकी शेरशाह सूरी ने बताया था। विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग है वो आपका बेरी बेरी रोग है। विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो वो आपकी स्कर्वी है। विटामिन सी सर्वाधिक किस फल में पाया जाता है? ये आपको बताना है। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता? वो आपका विटामिन सी है, वो दूध के अंदर नहीं होता है। विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है स्टेक।
रिकेटस है वो आपका विटामिन डी की कमी से होता है। सर्वाधिक विटामिन वो में धूप की वजह से मिलता है। विटामिन डी है वो धूप के कारण मिलता है। किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं बन, नहीं जमता? विटामिन के की कमी के कारण खून का थक्का नहीं जमता है। और विटामिन के है वो आपका दूध जैसे पदार्थों में पाया जाता है। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो वो है कि बांझपन विटामिन ई की कमी के कारण होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो वो आपका एस्क्रोबी, एस्क्रोबी अम्ल है। विटामिन सी का रासायनिक नाम है। वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो ए और ई ये दोनों ही वसा के अंदर घुलनशील हैं। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो एन ए सी एल साधारण नमक का रासायनिक नाम है। हंसाने वाली गैस का रासायनिक क्या है? तो वो आपका नाइट्रस ऑक्साइड है, एन टू ओ है। धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो वो आपका कार्बनिक सोडियम कार्बोनेट होगा। पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तांबा और जस्ता, जिनका दो, दोनों का मिश्रण से पीतल का निर्माण होता है। कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो आपका विटामिन डी का ये नाम है। नेत्रदान में नेत्र की किस भाग का दान किया जाता है? तो वो आपकी कॉर्निया होगा। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो विटामिन बी बारह के अंदर आपका कोबाल्ट होता है। और कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? तो वो आपकी माइटोकॉन्ड्रिया होगा। लाल लाल रक्त, सॉरी, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे देश के किस, हमारे शरीर के किस भाग में होता है? तो वो आपकी अस्थि मज्जा बोन के अंदर होता है, बोन मैरो के अंदर होता है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठाईस फरवरी के अंदर आपका राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? सिस्मोग्राफी आपका ब्लड प्रेशर नापने के लिए काम में लिया जाता है। और हृदय की वो आपकी जांच है क्या कहलाती है? हृदय की जांच है वो आपकी ईसीजी कहलाती है। ईसीजी के द्वारा ही हृदय की जांच की जाती है। कंप्यूटर का परमानेंट मेमोरी क्या है? तो आपका ये होगा रोम होगा, जिसका पूरा नाम रीड ओनली मेमोरी है। और रैम का आपका पूरा नाम रैंडम एक्सेस मेमोरी है, जो अस्थायी मेमोरी है। और किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और अग्रवादी नामक दो दलों का विभाजन हो गई, हो गया था? तो वो 1907 के सूरत अधिवेशन के अंदर हुआ था। आपको बताना है कि भारत और बांग्लादेश का भी कौन सी संधि हुई थी, वो कब हुई थी। तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर किसे कहा जाता है? तो यह है राजा राम प्रथम चोल ने बनाया था बृहदेश्वर मंदिर। मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? अमरकोट के दुर्ग के अंदर हुआ था। वर्ष 2014 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित होगा? यह आपका ब्राज़ील के अंदर हुआ था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2018 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित किया जाता है? वो आपके रूस के अंदर है। वर्ष 2014 के कॉमनवेल्थ खेल कहाँ होंगे? वो आपके ग्लासगो स्कॉटलैंड के अंदर होंगे। वर्ष 2015 का क्रिकेट विश्व कप कहाँ आयोजित होगा? न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के अंदर हुआ था। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो यह लोकसभा अध्यक्ष करता है। भारत का प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन था? गणेश वासुदेव मालकर। भारत के सीडीएस का, भारत के प्रथम सीडीएस का क्या नाम था? सीडीएस का फुल फॉर्म क्या होता है, ये आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा था, जो 370 थी, वो अब हटा दी चुकी है। कोई विधेयक जन विधेयक या नहीं, इसका कोई है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? वो आपका लोकसभा अध्यक्ष करता है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? वो एशिया है। और विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? वो आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। क्लास अच्छी लगे तो क्लास को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।